चाहे कोरोना काल हो या तो फिर नॉर्मल सीजनल चेंज, गले में खराश या तो sore throat की समस्या होना बहुत ही कॉमन कंडीशन है जो हर किसी में पाई जाती है। ऐसा कोई भी पर्सन नहीं हो सकता है कि जिनको पूरी लाइफ में कभी गले में खराश की समस्या ना हुई हो। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे ऐसी कौन सी वो होम केयर टिप्स है कि जिसकी मदद से अगर किसी को गले में खराश है तो आप वो यूज करके वो समस्या में आप आराम पा सकते हैं। और उसके साथ मैं बात करूंगा कि कौन से वो आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन है या तो फिर कौन सी वो एलोपैथी की मेडिसिन है जिसको अभी आप ट्राई कर सकते हो sore throat या तो गले में खराश के लिए। फ्रेंड्स, मैं Dr. Mitul Sojitra, अगर चैनल में नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके खास करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हेल्थ और हैप्पीनेस से जुड़ी वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। Let's get started. गले में खराश में एग्जैक्टली क्या होता है वो हम देखते हैं। खास करके जो हमारा टॉन्सिल का पोर्शन होता है उसमें रेडनेस या तो फिर थोड़ा सूजन जैसा लगता है, तो उस सूजन की वजह से कुछ भी हम अगर निगलते हैं तो खाना निगलने के टाइम पे या तो कुछ भी लिक्विड हम स्वेलो करते हैं उस टाइम पे थोड़ा दर्द जैसा फीलिंग होता है या तो डिस्कम्फर्ट होता है, उसको बोलते हैं गले में खराश या तो sore throat की समस्या। उसके साथ कभी-कभी किसी को थोड़ा बुखार या तो फिर थोड़ा जो सर्दी जुकाम का प्रॉब्लम भी साथ में रह सकता है। तो खास करके ये कंडीशन में हम कौन सी होम केयर टिप्स या तो घरेलू उपाय ट्राई कर सकते हैं वो देखते हैं। तो coming to the next slide, first हमारा जो होम केयर टिप है वो है टर्मरिक वाटर, यानी कि आप गुनगुने गर्म पानी में थोड़ा हल्दी डाल सकते हैं। हल्दी को फ्रेश छील के भी डाल सकते हैं या तो हल्दी का पाउडर भी आप यूज कर सकते हैं। तो गर-, गुनगुना गर्म पानी में आधा से एक चम्मच हल्दी का पाउडर डाल के आप उससे गार्गल यानी कि गरारे कर सकते हैं। खास करके गरारे करने के टाइम पे ये ध्यान रखें कि ऊपर देख के एकदम गले के डीप पोर्शन तक, अ, पानी पहुंचना चाहिए, तो उसकी मदद से जो धीरे-धीरे सूजन का पोर्शन रहता है उसमें धीरे-धीरे करके रिलीफ मिलता है। तो खास करके ये गार्गल जो है टर्मरिक वाटर से अब दिन में 3 से 4 बार करें तो उससे धीरे-धीरे आपको आराम मिल सकता है। Coming to the next tip, tulsi water. Tulsi water में क्या करेंगे, अगेन उसमें पानी थोड़ा गर्म करना होता है और उसमें फ्रेश तुलसी लीव्स यानी कि तुलसी के पत्ते आप डाल सकते हैं। जैसे कि अगर हमने 1 कप बॉइलिंग वाटर लिया है तो उसमें तुलसी डालने के बाद उसको थोड़ा आधा कप होने तक उसको उबालना है। बाद में ये वाटर से आप गरारे कर सकते हैं। तुलसी में एक बहुत ही एक हीलिंग अच्छी प्रॉपर्टी होती है कि जिसकी मदद से गले में सूजन या तो खराश है तो तुलसी का यूज करके आप उसमें धीरे-धीरे करके आराम पा सकते हैं। इवन तुलसी का रस निकाल के उसका भी आप सेवन करते हैं तो भी आपको गले में खराश है उसमें आराम मिल सकता है। Coming to the third home care tip, वो है अदरक वाला पानी। इसमें आप क्या कर सकते हैं कि अदरक को, अदरक के छोटे-छोटे पीस को गर्म पानी में उबाल के उससे गरारे कर सकते हैं।
तो अदरक में भी एक अच्छी एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी रहती है कि जिसकी मदद से रेडनेस और जो सूजन है वो धीरे धीरे करके कम हो सकता है। कोई भी वाटर आप यूज़ करें उसमें तीन से चार बार अच्छे से कुले करना है, अच्छे से गरारे करना है कि जिसकी मदद से आपको धीरे धीरे ये जो गले में खराश है उसमें आराम मिल सकता है। मैंने जो पहला वाला ऑप्शन बताया टर्मरिक वाटर यानी कि हल्दी वाला पानी, उसमें आप और एक चीज़ कर सकते हैं, उसमें सेहत और नींबू मिला के उसका बनता है ड्रिंक, मतलब हल्दी वाला पानी है उसमें थोड़ा सेहत यानी कि हनी मिला लिया और थोड़ा नींबू ऐड कर दिया, तो वो जो ड्रिंक बनता है उसको आप कंज्यूम करें यानी कि उसका सेवन करते हैं तो भी आप जो sore throat या तो गले में खराश की समस्या है उसमें आपको बेटर फील होता है, आपको धीरे धीरे करके राहत मिलती है। Coming to one more tip, coming to the next slide, वो है गोल्डन मिल्क यानी कि हल्दी वाला दूध। इसमें अगर आप फ्रेश हल्दी यूज कर सकते हैं तो हल्दी को थोड़ा छीन के उबलते पानी में डाल के आप उसको कंज्यूम कर सकते हैं, या तो फिर हल्दी का पाउडर है वो दूध में ऐड करके आप ये टर्मरिक या तो गोल्डन मिल्क बना सकते हैं। खास करके ये चीज़ आप रात को सोने से पहले अगर हल्दी वाला दूध आप यूज़ करते हैं तो उसमें जो गले में खराश है उसमें काफ़ी आपको फ़ायदा होता है। उसमें हल्दी की जो एंटीबैक्टीरियल और एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी रहती है उसकी मदद से आपको धीरे धीरे करके गले में जो खराश की समस्या है उसमें आपको बेटर फील होता है। तो हल्दी वाला दूध एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, अगर किसी को गले में खराश है तो वो ट्राई कर सकते हो आप। लेकिन ये सारे होम केयर ट्रिप्स ट्राई करने के बावजूद भी अगर किसी को लगता है कि उनको कंडीशन में थोड़ा फ़ायदा नहीं हो रहा है या तो राहत नहीं मिलती है, तो उसके लिए अगर आप आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन यानी कि आयुर्वेदिक कोई दवाई ट्राई करना चाहते हो तो नेक्स्ट स्लाइड में आपको मैं दिखाऊंगा। आप पतंजलि की स्वासारी टेबलेट्स आती है, स्वासारी वटी के नाम से, या तो सेम वही नाम का एक सिरप आता है, तो ये दोनों में से कोई भी आप ट्राई कर सकते हैं। जो गले में खराश की समस्या है उसके लिए दोनों ही बहुत ही पावरफुल आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है। और मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस और रिसर्च की मदद से आपको बता रहा हूँ कि स्वासारी टेबलेट्स, उसमें दो टेबलेट आपको सुबह और दो टेबलेट शाम को खाना खाने के बाद ट्राई करना होता है, लेना होता है। और अगर स्वासारी सिरप आप प्रेफर करते हो, ये भी टेस्ट में काफ़ी अच्छा और स्वीट सा आता है, तो आपको सुबह दोपहर शाम एक एक चम्मच खाना खाने के बाद ये सिरप आप ले सकते हो। अगर आप सिरप यूज़ करते हो तो सिरप लेने के बाद, उसको कंज्यूम करने के बाद आधे घंटे तक पानी वगैरह नहीं यूज़ करना है, ताकि वो गले में अच्छे से पेंट हो और उसका इफेक्ट रहे। जो लोग आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन ज़्यादा प्रेफर करते हैं वो ये प्रोडक्ट प्रेफर कर सकते हैं। अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से मैं आपको बता सकता हूँ कि sore throat या तो गले में खराश में ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। अब जैसे कि किसी को इंस्टेंट रिलीफ चाहिए तो आपको एलोपैथी का मेडिसिन या तो एलोपैथी का ऑप्शन चूज करना होता है, तो उसमें हम कौन सा प्रेफर करते हैं मेडिसिन sore throat के लिए, वो मैं आपके साथ नॉलेज और इन्फॉर्मेशन के लिए शेयर करूंगा। आप उसमें टैबलेट एजी 500 ले सकते हैं। ये फाइव टेबलेट्स का नॉर्मली हम कोर्स प्रिस्क्राइब करते हैं। दिन में एक बार अगर आप सुबह लेते हैं तो दिन में एक बार सुबह सुबह, वैसे पाँच दिन के लिए उसका एक कोर्स रहता है वो। और उसके साथ अगर किसी को सर्दी जुकाम या तो फीवर की समस्या है तो आप सोल्विन कोल्ड टेबलेट ले सकते हैं। टेबलेट सोल्विन कोल्ड जो आप ये फोटो में दिख सकते हैं, वो आप सुबह और शाम एक एक गोली खाना खाने के बाद ले सकते हैं। वो टेन टेबलेट्स का कोर्स फाइव डेज के लिए हम प्रिस्क्राइब करते हैं। फ्रेंड्स, ये जो हमने मेडिसिन शेयर की आपके साथ वो नॉलेज और इन्फॉर्मेशन के लिए, बाकी आपको अपने फिजिशियन को कंसल्ट करना होता है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हमने समझा कि कौन से वो फाइव होम केयर टिप्स है जिसकी मदद से अगर किसी को गले में खराश या तो sore throat की समस्या है तो उसमें आप राहत पा सकते हैं, और उसके साथ कौन से वो आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन है जो एक काफ़ी अच्छा और सक्सेसफुली आप ट्राई कर सकते हो sore throat के लिए। और अगर किसी को एलोपैथी का ऑप्शन चूज करना है तो उसमें हम कौन सी प्रोडक्ट प्रेफर करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। ऐसे ही हेल्थ और हैप्पीनेस से जुड़ी इन्फॉर्मेशन पाते रहने के लिए देखते रहिए हमारा चैनल। अगर आप फ्रेंड्स ये फ्रेंड्स अगर आपको इसमें बताई गई कोई, कोई भी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो खास करके वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और इसके रिलेटेड कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सी यू सून.